आई आज बिहार के बारे हम जानते हैं बिहार 26 जनवरी 1950 में स्टेट बना था और यह पॉपलेशन के इसाफ से 3rd largest और एरिया के इसाफ से 12th largest इस्टेट है बिहार से ही दो महान रिलीजन की सुरुवात हुई है मावीर और बुद्धा दूनों को ग्यान प्राप्ति बिहार में हुई थी इसके लाब दुनिया का सबसे पुराना इंवर्सेटी नालंदा इंवर्सेटी भी बिहार में था जिसमें दुनिया भर की लोग पढ़ने आते थे और जिसे भक्तियार खिल जी के आर्मी ने डिस्ट्रॉई कर दिया था बिहार में ओल्डेस्ट हिंदू टेंपल भी है जिसका नाम मुंदेशवरी टेंपल है यह भगवान सिप जी का मंदिर है इसके लाब आरे भट का पी जनम बिहार में हुआ था जिनों ने पुरी दुनिया को जीरो दिया था इसके लाबा गुरू गोविन सिंग जो दसमें सिख गुरू है इंका पी जनम पटना बिहार में हुआ था 22 दिसंबर 1668 में इसके लाबा मौरिसस के फर्स्ट पी-म का भी जनम बिहार में हुआ था सिव सागर रामगुलम और ये फादर ऑफ निशन भी ख्या जाते हैं मौरिसस के इसके लब आप बिहार के बास 38 डिस्टिक है जारखन भी बिहार से अलगों के 15 नॉबंबर 2000 में नया स्टेट बना था यहां के सीम नितिस कुमार है और गवर्नर भागु चोहान है और कैप्टल पटना है बिहार की बात करें तो ये तीन स्टेट से बॉंडरी सेर करता है यूपी वेस्ट बंगाल और जारखन के साथ और यहां सोलर राजी सभा सीट है इसके लाबा 40 लोग सभा सीट भी बिहार मे थैंक यू विडियो अच्छा हुआ तो प्लीज लाइए और सब्सक्राइब